आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही यूनिक सी recipe जिसमें बनाने में कोई भी मेहनत नहीं लगेगी, बस घोलो और बना लो, बस इतना ही करना होगा आपको। और हमें इसे बनाने के लिए आटे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैदे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम इसे केवल सूजी से बनाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए हम बनाते हैं इस हेल्दी सी recipe को। इसे बनाने के लिए हमने एक कप लिया है सूजी। आप सूजी कोई सा भी ले सकते हैं, बारीक हो मोटा हो कोई सा भी चलेगा। साथ ही हमने लिया है आधी छोटी चम्मच काली मिर्च और जीरे का पाउडर। और इसके बाद हम लेंगे थोड़े से स्पाइसनेस, तो इसमें हमने लिए हैं चिली फ्लेक्स। और अब हम इसे एक अच्छा सा इसका एक बैटर बनाएंगे। तो बैटर हम बटर मिल्क से बनाएंगे फ्रेंड्स। बटर मिल्क काफ़ी पौष्टिक होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये आप बच्चों को देंगे तो वो हमेशा एनर्जी फुल महसूस करेंगे। और आज हम इसी से बनाएंगे। तो ये देखिए हमने इस तरह का कुछ हो चुका है हमारा जो सूजी। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे पतला घोल बना लेंगे। तो घोल जो है वो आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लिया है, तो हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और इतनी जल्दी बन जाती है कि बस आप बात करते करते ही इसे बना सकते हैं। तो मैंने इसमें दो प्याज को बारीक चॉप करके ले लिया है और इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी का पाउडर। तो हल्दी का पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा, जितना आपको चाहिए वो क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करता है फ्रेंड्स। तो हम इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। जब मैंने ये नाश्ता बनाया अपने घर में तो बच्चे इतने खुश हुए कि मैं आपको क्या बताऊं। और ये बहुत ही झटपट सी बन जाती है और इतनी टेस्टी और इतनी हेल्दी है ये recipe कि आप इसे रोज़ बनाना पसंद करेंगे अगर आप इसे एक बार खा लेंगे। तो चलिए हम इसे साइड करते हैं और हम लेते हैं एग्स। तो मैंने टू एग्स लिए हैं और एग्स को मैंने बाउल में तोड़ लिया है। तो इसी तरह से आप भी ले लीजिएगा फ्रेंड्स। और ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे बहुत थोड़ा सा काली मिर्च और जीरे का पाउडर और साथ ही हम इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं ताकि नमक जो है वो अच्छी तरह से अंडे में डिज़ोल्व हो जाए, क्योंकि नमक को थोड़ा सा अंडे में डिज़ोल्व होने में टाइम लगता है। तो इधर मैंने गैस के ऊपर तवा चढ़ा दिया और इसे हम थोड़े से ऑयल से ग्रीस करेंगे। हम इसे बहुत ही कम तेल में बनाने वाले हैं। और जो बैटर जो हमने बनाया था वो तवे के ऊपर इस तरह से हम फैला देंगे। आपको जितना बड़ा नाश्ता बनाना है, आप उतने बड़े साइज़ में आप इसे डाल सकते हैं। तो मैंने ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया है तो एक साइड का पक चुका है और ऊपर से मैंने जो एग के जो घोल बनाए थे उसे मैंने डाल दिए हैं। और ये देखिए इतना इजी हो जाता है बनाना और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब हम क्या करेंगे कि इस तरह से करके इसे हम पलट लेंगे। मुझे तो बस ये पाँच मिनट ही लगी बनाने में और ये देखिए कितना परफेक्ट लग रहा है, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट और खाने में इतना टेस्टी, इतना यमी कि मैं आपको क्या बताऊँ। और मैं अब इसे क्या करूँगी कि, कि कट कर लूँगी और तब मैं इसे अब सर्व करूँगी क्योंकि अब ये पक चुका है, बन गया ना कितना आसान। बहुत ही इजी recipe है फ्रेंड्स, आप इसे बनाएँ झटपट से। सुबह के नाश्ते में आप इसे इस्तेमाल करते हैं, शाम के नाश्ते में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही इजी है, आप इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। और ये देखिए मैंने इसे धनिया की चटनी और सॉस के साथ सर्व किया है। ये ऐसे ही मुझे बहुत अच्छी लगती है, मैं तो इसे ऐसे ही बनाकर खाती हूँ। तो आप भी इसे बनाएं और एक बार ट्राई करें, मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियोस कैसी लगी? अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। एंजॉय करें। Take care.